नमस्कार मित्रों, सच्चाई सरदार पटेल की के नए एपिसोड में आज हम बात करेंगे सरदार पटेल, सुभाष और नेहरु के संबंधों के बारे में। पश्चिम बंगाल चुनाव, विधानसभा चुनाव आने को है, हंगामा तो चल ही रहा है। वहां पर भारतीय जनता पार्टी को अपनी सरकार राइटर्स बिल्डिंग में स्थापित करना है और बीच-बीच में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में कुछ न कुछ बातें बाहर आती है। नेहरु ने सुभाष चंद्र बोस पर जासूसी कराई, ये कराया, वो कराया, इसके बहुत भाषण बहुत चले, मगर आप लोगों में से जिनको रुचि हो, राज्य सरकार यानी ममता बनर्जी की राज्य सरकार, तृणमूल कांग्रेस की राज्य सरकार, उसने सुभाष चंद्र बोस से संबंधित राज्य सरकार के हस्तक जितनी फाइलें थी वो खोल दी, प्रेशर बनाया। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भी 300 फाइलें खोल दी, जो कि प्राइम मिनिस्टर की अनुमति के बिना वो पब्लिक डोमेन में आ सकती नहीं थी। और सुभाष कभी यहां देखे गए, वहां देखे गए। 1945 के अगस्त में सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, इंडियन नेशनल आर्मी के सरसेनापति सुभाष चंद्र बोस, वो ताइपेई में विमान दुर्घटना में मारे गए थे, मगर कई साल तक लोगों ने ये कहा कि नहीं नहीं, वो तो यहाँ छिप कर थे, यहाँ साधु के वेश में थे, ये थे। अरे नेताजी क्या ऐसा कोई दुर्बल आदमी था, ढीला ढाला आदमी था जो छिप कर रहेगा? तो ये सब बातें तो होती रहती हैं, राजनीतिक उठापटक भी होती रहती है, लोग बातें करते रहते हैं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी भी तो बातें फैलाती रहती है, झूठ के पुलंदे छोड़े जाते हैं। मगर ये बताएं कि नेहरु, पंडित जवाहरलाल नेहरु और नेताजी सुभाष चंद्र बोस दोनों समाजवादी, दोनों लेफ्ट लीनिंग, दोनों की विचारधारा लगभग समान, दोनों विदेश में रहे। नेताजी तो आईसीएस पद से, यानी वो सेवा में से इस्तीफा दे दिया उन्होंने, और दोनों के बीच में क्या तनातनी हो गई। ये यानी आजकल है ना इतिहास का पुनर्लेखन, पुनर्गठन, पता नहीं क्या क्या पुनर् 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 हो रहा है। जिसको जो जी में आए फेंकते रहते हैं, मगर हम दस्तावेजों के आधार पर बात करेंगे। हमारे पास जो दस्तावेज नहीं है उस पर हम बात नहीं करेंगे। देखिए, मेरे पास गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के गैजेटियर के चीफ एडिटर पीएन चोपड़ा और दिल्ली गवर्नमेंट की चीफ एडिटर रही प्रभा चोपड़ा की एक किताब है मेरे पास, यानी वो संपादन आपको मालूम है ना, वो collected works of Sardar Vallabh Bhai Patel के पंद्रह वॉल्यूम्स अभी अभी प्रधानमंत्री जी के यानी नरेंद्र मोदी जी के प्रस्तावना के साथ उनके उनकी चिट्ठी उसमें छापी गई है और फिर से वो वॉल्यूम्स हमारे मित्र कोणार्क के नायर साहब ने वो प्रकाशित किए हैं पंद्रह के पंद्रह वॉल्यूम। मगर कुछ थीम वॉल्यूम भी ये पीएन चोपड़ा और प्रभा चोपड़ा, यानी वो कलेक्टेड वर्क्स भी पीएन चोपड़ा और प्रभा चोपड़ा के रहे हैं, जिसमें दस्तावेज हैं और दस्तावेज झूठ नहीं बोलते, पैदा नहीं किए। जैसे पंडित नेहरु का एक जाली पत्र ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को लिखा गया कि आपका गुनहगार ये यहां है, वहां है, ये है, वो है, सुभाष। अरे पंडित नेहरु ब्रिटेन में पढ़े, स्कूल की शिक्षा उनकी वहां हुई, कॉलेज की शिक्षा वहां हुई, बैरिस्ट्री की शिक्षा वहां हुई, वो क्या ऐसे फालतू अंग्रेजी लिखेंगे? तो ये जाली पत्र, टाइप किया हुआ पत्र, और वो कहते हैं ना, वो कहीं, अरे वो तो आर्काइव्स में से मिल गया। भाई सर्टिफाइड कॉपी तो बताएं, आर्काइव्स में से मिला तो, और पंडित जी ने कहीं वो सिग्नेचर किया होगा। तो सवाल ये है कि जाली पत्र प्रसारित किए जाते हैं, आरोप प्रत्यारोप किए जा रहे हैं, और फिर कुछ लोगों को उसके उत्तर देना पड़ता है। इसलिए हम हमने कहा कि ये थीम वॉल्यूम है, पीएन चोपड़ा और प्रभा बेन का संपादित किया हुआ, और उसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस, देखिए वो, वो कितना अच्छा टाइटल है, सरदार पटेल को केंद्र में रखकर ये काम हुआ है, गांधी, नेहरू एवं सुभाष के बारे में। अब देखिए 1938 में सुभाष कांग्रेस के अध्यक्ष हुए, गांधी जी की सहमति से हुए, सर्वानुमत से हुए, और फिर सुभाष को फिर से अध्यक्ष बनना था। अगले साल गांधी जी नाराज थे, गांधी जी के समर्थक नाराज थे, सरदार पटेल उसके विरोध में थे, फिर भी चुनाव लड़े। मौलाना आजाद को उनके खिलाफ उतारना चाहा, मगर मौलाना चूंकि वैसे पैदा तो हुए थे मक्का में, मगर वो कोलकाता में रहते थे, इसलिए एक बंगाली के खिलाफ दूसरा बंगाली खड़ा नहीं होगा, तो बाद में वो हट गए। चुनाव हुआ, गांधी जी के उम्मीदवार हारे, नेताजी फिर से अध्यक्ष बन गए। उसके विरोध में सरदार पटेल के नेतृत्व में कार्य समिति में जो लोग थे उन्होंने इस्तीफे दे दिए। गांधी जी ने यह भी कहा था उस वक्त कि ये मेरी व्यक्ति, व्यक्तिगत पराजय है। अब देखिए गांधी जी और उनकी अनबन कितनी होगी। कार्य समिति में से अंतिम व्यक्ति कौन था जिसने इस्तीफा दिया? आपको ताजुब होगा, पंडित नेहरु था। और पंडित नेहरु ने कहा कि मैं सुभाष से बात करूंगा, अभी भी कुछ समझौता हो सकता है तो, क्योंकि पंडित नेहरु और सुभाष चंद्र बोस दोनों के बीच में बहुत निकट के रिश्ते थे, मैत्री थी, एक दूसरे की चिंता करते थे। और कांग्रेस के आंदोलन में भी, आजादी के आंदोलन में भी दोनों साथ में थे। हालांकि 1933 में विट्ठल भाई पटेल और सुभाष चंद्र बोस ने ये संयुक्त निवेदन विदेश में प्रसारित किया था कि महात्मा गांधी का नेतृत्व वो फेल गया है, इसलिए आजादी के लिए अहिंसा के मार्ग को छोड़कर और मार्गों का भी हमें चयन करना चाहिए। ये विट्ठल भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल कौन? तो हमारे यहाँ है ना, लोग कहते हैं सरदार पटेल के बड़े भाई। अरे भाई, विट्ठल भाई पटेल स्वयं तो बड़े थे, सेंट्रल लेजिस्लेचर के पहले हिंदी अध्यक्ष थे, वो बैरिस्टर थे, मुंबई के भी महापौर रहे, मेयर रहे म्युनिसिपालिटी के।
कार्यक्षेत्र वल्लभ भाई ने अहमदाबाद तय किया और वल्लभ भाई भी अहमदाबाद म्यूनिसिपैलिटी के अध्यक्ष रहे, प्रमुख रहे। विठल भाई मुंबई के म्यूनिसिपैलिटी के चीफ रहे और फिर जाकर केंद्रीय जो धारासभा थी उसके पहले हिंदी अध्यक्ष प्रेसिडेंट वो बने। हालाँकि उनका निधन हो गया 1933 में। अब देखिए उस समय की ये सब टावरिंग पर्सनालिटीज थी। मैंने जो जिक्र किया वो 1938 में हरिपुरा सूरत में, गुजरात के सूरत के बगल में हरिपुरा में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो उस वक्त नेताजी सुभाष चंद्र बोस को इतना सम्मान दिया गया, गांधी जी ने, नेहरु ने, सरदार ने। और आपको मालूम होगा कि सरदार और उनके बीच में कुछ चल रहा था, फिर भी ये बड़े लोग जो होते हैं वो अपनी छोटी हरकतें नहीं करते राष्ट्र के काम में। क्या हरकत, क्या वो काम था, क्या हुआ था उनके बीच में, टकराव किस बात का था? सुभाष चंद्र बोस ने विठ्ठल भाई पटेल का जो वसीयतनामा बनाया था वो जाली था, विल, जो कि जिनेवा में बनाया था, जिस पर बंगालीज के हस्ताक्षर थे, मगर उस वक्त वहाँ पर जो विठ्ठल भाई के मित्र लोग वहीं पर थे, भुलाभाई देसाई वगैरह, हीराचंद वगैरह, वो उनको न तो इतला किया था न उनके सिग्नेचर लिए थे। और मैं ये नहीं कहता हूँ कि वो जाली इसलिए बनाया कि नेताजी को उनकी उनकी संपत्ति हड़पना था। नेताजी का इरादा ये था कि विठ्ठल भाई की जो संपत्ति है, विठ्ठल भाई के जो पैसे हैं, वो राष्ट्र के आजादी के काम में, उसके प्रचार में उसको उपयोग में लाया जाए। मगर वो अधिकांश उसका हिस्सा उनको मिल रहा था। हालाँकि वो मिलना चाहिए था वल्लभ भाई के परिवार के लोगों को। अब देखिए, जीआई पटेल ने विठ्ठल भाई की जीवनी में ये सब ब्यौरा दिया हुआ है, और जीआई पटेल करमसद के ही थे, विठ्ठल भाई के बहुत निकट थे। वो हाई कोर्ट में गए, हाई कोर्ट में ये साबित भी हुआ, ऊपर के कोर्ट में नेताजी ने अपील करा, वहाँ पर भी वो साबित हुआ कि ये जाली वसीयतनामा है। और उसके पहले वल्लभ भाई ने अपने परिवारजनों को विश्वास में लेकर ये अंडरटेकिंग दिया था कि इसमें से हमारे परिवार के किसी को एक पैसा भी नहीं चाहिए और जो पैसे होंगे, जो, जो धनराशि उसमें से मिलेगी वो हम ट्रस्ट को दे देंगे। और उन्होंने बाकायदा ट्रस्ट को दिया था, कांग्रेस के ट्रस्ट को दे दिया था। तो ये 1933 में जब देहांत हुआ विठल भाई का, तब की बात थी। और उसके बाद में ये जब ये मसला चला हाई कोर्ट में, वो 38, 39 के उस समय में ये चल रहा था। मगर वैयक्तिक राग द्वेष पब्लिक फोरा पर नहीं लाना चाहिए, ऐसे टावरिंग पर्सनालिटी थे। आजकल तो कैसा होता है वो, अच्छा उसने मुझे ऐसा कहा था, मैं उसको जेल में डलवा देता हूं, अच्छा उसने ये कहा, मैं उसका ऐसी की तैसी कर देता हूं। बौने लोग हैं ना, किसी ओहदे पर बैठ गए तो इसका मतलब ये नहीं कि उनको विराट व्यक्तित्व मिल गया। उस वक्त के लोग विराट व्यक्तित्व वाले थे। सुभाष दोबारा जब चुने गए तो सरदार पटेल ने और औरों ने इस्तीफा दिया। नेहरु अंतिम व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे बाद में इस्तीफा दिया, क्योंकि नेहरु सुभाष से बात करना चाहते थे और उन्होंने बाद में ये कहा। और सुभाष भी तो अपनी अकड़ में थे। और मेरे पास 8 फरवरी 1939 का जवाहर को लिखा हुआ सरदार का एक पत्र है, उसमें लिखा है कि मौलाना तो हट गए थे, पट्टाभी सीतारामैया हारे सुभाष के सामने। उन्होंने कहा कि वास्तव में मैंने उनसे कहा था कि इससे मेरे विरुद्ध गाली गलौज करने का और भी बहाना मिलेगा, परंतु उन्होंने जोर दिया तथा मैंने उनकी आज्ञा का पालन किया। मौलाना अंतिम क्षण में पीछे हट गए। अब देखिए, ये बात जो है बापू के सिलसिले में चल रही है, यानी बापू का आग्रह जो था उसके बारे में ये कह रहे हैं। और सरदार लिखते हैं, मुझे खुशी है कि हम हार गए। और फिर आगे कहते हैं, हमारे शत्रुओं ने भी हमारी ईमानदारी का श्रेय हमें दिया। शत्रु यानी अंग्रेज तो तब शत्रु थे, परंतु हमारे अध्यक्ष यानी कि सुभाष चंद्र बोस ने नहीं। जो भी हो, हमें कोई संदेह नहीं है कि हमें क्या करना है, और हमने सुभाष को लिख दिया है कि हम उनकी सुविधा अनुसार सदस्यता छोड़ने को तैयार हैं।
और फिर उन्होंने लिखा, मैं सोचता हूं कि मेरे भाग्य में गाली खाना लिखा है। सरदार पटेल को कितनी गाली मिली थी। बंगाल प्रेस बहुत गुस्से में है और नरीमान तथा खरे घटना के लिए मुझे दोष दे रहे हैं। हालांकि मेरे सभी सहयोगी इसके लिए संयुक्त रूप से जिम्मेदार हैं। वास्तव में डॉक्टर खरे के मामले में सुभाष मीटिंग में आरंभ से अंत तक उपस्थित थे और उन्हीं के द्वारा सब कुछ संचालित किया गया। बड़ौदा में भी मैंने तूफान ला दिया है तथा महाराष्ट्र प्रेस मेरे विरुद्ध विश्वमन कर रहा है और मेरे खून के प्यासे हो गए हैं। अब देखिए, ये बात सरदार कितनी वेदना से कह रहे हैं। और सुभाष को उन्होंने कहा कि हम इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं, तो सुभाष का उत्तर भी देखिए क्या क्या वो लिखते हैं। प्रिय सरदार जी, आपका संयुक्त त्याग पत्र 22 फरवरी को वर्धा में ठीक समय पर प्राप्त हो गया। मेरी अस्वस्थता के कारण उसका उत्तर पहले देना संभव न हो सका। सामान्यतया मुझे आपसे आपके निर्णय पर पुनर्विचार के लिए कहना चाहिए था और त्रिपुरी में मिलने तक इस त्याग पत्र को रोकना चाहिए था, लेकिन मैं जानता हूं कि आपने खूब सोच विचार कर निर्णय लिया है तथा निर्णय लेने से पहले आपने सभी परिस्थितियों पर विचार किया होगा। यदि इस समय मुझे जरा भी संभावना होती कि आप अपने त्याग पत्र पर पुनर्विचार करेंगे तो मैंने, मैं आपसे इस्तीफा वापस लेने की अनुनय विनय करता, लेकिन वर्तमान परिस्थिति में औपचारिक प्रार्थना से काम नहीं बनेगा। अतः मैं आपका त्याग पत्र बहुत दुख के साथ स्वीकार करता हूं। अब देखिए ये कैसा उत्तर है एक अध्यक्ष का, कांग्रेस के अध्यक्ष का। और उसके बाद में जो घटनाएं बनी, नेहरु ने भी लिख दिया, पॉलिसी कॉन्फ्लिक्ट था उस वक्त। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कुछ और रास्ते पर जाना चाहते थे। नेताजी बंबई सरकार की मद्य निषेध नीति का विरोध कर रहे थे, कांग्रेस की नीतियों का जो परापूर्व से चली आ रही थी उसका विरोध कर रहे थे। वो, वो एकदम आक्रामक तेवर वो कर रहे, यानी उन दिखा रहे थे। और फिर उनको लगा कि नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, तो फिर उन्होंने वो मतलब मुक्त हुए कांग्रेस से, अलग पार्टी बनाई।
और उसके बाद में नेताजी इंडियन नेशनल आर्मी के सिंगापुर में सरसेनापति बने, वहाँ गए और उन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी का चीफ का ओहदा अख्तियार किया। और जुलाई 1944 में, जुलाई 1944, ये देखिए कितने साल के बाद में महात्मा गांधी से उनकी अनबन हुई, कांग्रेस छोड़ी, अलग दल बनाया और विदेश गए, फिर सिंगापुर गए। सिंगापुर में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार हुए इंडियन नेशनल आर्मी के मार्फत। और रंगून रेडियो से जुलाई 1944 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहते हैं, गांधी जी को आशीर्वाद देने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं और गांधी जी का संबोधन फादर ऑफ द नेशन करके कहते हैं। अब देखिए, इतने मतभेद के बावजूद towering personality like नेताजी सुभाष चंद्र बोस वो गांधी जी को फादर ऑफ द नेशन कहते हैं। और आजकल हमारे यहाँ एक बहस चल रही है, गांधी जी को कुछ भी कह सकते हैं मगर फादर ऑफ द नेशन, राष्ट्रपिता कैसे कह सकते हैं? अब देखिए, हमें तो तरस आता है उन लोगों पर जो ये बातें करते हैं। खैर, सुभाष चंद्र बोस हमारे लिए सम्मानित थे, देश के लिए उन्होंने बहुत कुछ योगदान किया, इंडियन नेशनल आर्मी के मार्फत भी बहुत कुछ योगदान किया। उस वक्त स्वातंत्र्यवीर सावरकर और बाकी हिंदू संगठन वो अंग्रेजों के पिठलगु बने हुए थे, अंग्रेजों के साथ में थे। और नेताजी जापान के समर्थन से भी भारत को आजाद कराने के लिए तैयार थे। अनफॉर्चुनेटली अगस्त 1944 को वो विमान दुर्घटना में ताइपेई में, ताइवान में उनका प्लेन क्रैश हुआ, जल गया और फिर नेताजी का देहांत हुआ। तो हमें बहुत उसका, यानी उसका गम भी है। अब देखिए, नेताजी तो गए, नेताजी अपने पीछे एमिली अपनी पत्नी और अपनी बेटी अनीता को छोड़ गए। अब नेताजी के बड़े भाई बैरिस्टर शरद चंद्र बोस, उन्होंने तो उनके लिए कुछ करने को तैयारी नहीं रखी और उनको कैसे, वो कैसे गुजारा करेंगे विदेश में, उसकी चिंता किसने की? पंडित नेहरु और सुभा सरदार पटेल ने। मेरे पास पूरा पत्र व्यवहार है और आप यदि चाहें तो नेशनल आर्काइव्स की भी की फाइलें भी देख लीजिए। सरदार पटेल तो 1950 में उनका देहांत हो गया, मगर 1954 की फाइलें भी मैंने पढ़ी हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरु, प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरु उस परिवार की, विदेश में बसे ने, नेताजी के परिवार की चिंता करता है, उनको पैसे भेजने का प्रबंध करता है, जैसे कि वो सरदार पटेल के साथ मिलकर उन्होंने किया था। तो जवाहर को एक पत्र है 21 जुलाई 1948 का, वल्लभ भाई पटेल ने लिखा हुआ। उसके शब्द हैं कि प्रिय जवाहरलाल, आजाद हिंद फौज के बजट के संबंध में आपका 15 जुलाई 1948 का पत्र प्राप्त हुआ। मैं आपकी इच्छा अनुसार पचास हजार रुपए की धनराशि जुलाई सितंबर महीनों के खर्च के लिए और भेज रहा हूं। मेरा सुझाव है कि 1 अक्टूबर को जो भी पैसा शेष रहता है उसे सुभाष बाबू की पुत्री की मदद के लिए ट्रस्ट में डाल दिया जाए, जिसके बारे में कुछ समय पहले हमारे बीच पत्र व्यवहार हुआ था। ऐसा नहीं लगता है कि शरद शरद बाबू यानी शरद चंद्र बोस, सुभाष बाबू के बड़े भाई, उनकी कुछ मदद कर पाएंगे। ये वल्लभ भाई के शब्द हैं, मेरे नहीं। और ये चिट्ठी 21 जुलाई 1948 की है। आप नेशनल आर्काइव्स में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो फाइलें हैं उसको जरा टटोलिएगा। 1954 में भी पंडित नेहरु ने इनका, इनकी चिंता की है। न केवल चिंता की है, वो जब जर्मनी गए प्राइम मिनिस्टर नेहरु, तो इस परिवार को भी मिलने के लिए गए हैं, मिले हैं नेताजी के परिवार को, इतना उनका रिश्ता था। और फिर भी हमारे यहां पर लोग खेल कर रहे हैं कि उन्होंने चिंता नहीं की उनके परिवार की, उनके ऊपर जासूसी करी। और नेताजी के परिवार यानी शरद चंद्र बोस के पुत्र शिशिर बोस, उनके पुत्रों में भी डिवीजन है। सुगत बोस जो कि तृणमूल कांग्रेस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे और हार्वर्ड में पढ़ाते हैं, प्रोफेसर हैं हिस्ट्री के, वो एक और हैं और दूसरे भाजपा की ओर कुछ थे। हालाँकि वो चंद्रबाबू भी भाजपा से अभी नाराज चल रहे हैं। मगर मेरा कहना उतना ही है कि ये सब प्रबंध उन्होंने गुजारा भत्ता एमिली के लिए, उनकी बेटी के लिए, अनीता के लिए, उसको पासपोर्ट देने, उसको नागरिकता देने के लिए ये सब प्रबंध किया। और फिर भी हमारे यहाँ पर कुछ लोग ये कहते हैं कि अरे अनीता जी को यहाँ आने नहीं दिया गया, उनका सम्मान नहीं किया गया। अनीता जी अक्सर भारत आती है, शान और शौकत से आती है, उनको सम्मानित किया जाता है और हर बंगाली और हर भारतीय उनके प्रति बड़े आदर से देखता है। अनीता जी प्रोफेसर के नाते भी रिटायर हो चुकी हैं, वो 77 की होंगी, उनकी माताजी का तो देहांत हो गया। मगर नेताजी सुभाष चंद्र बोस हमारे लिए आदरणीय थे, स्वातंत्र संग्राम के बड़े प्रखर सेनानी थे और उनके परिवार की जिम्मेदारी सरदार पटेल और पंडित नेहरू ने उठाई थी। ये दस्तावेज कहते हैं, चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं, और फिर भी कुछ लोग चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि नहीं नहीं, उनका उनका कोई, उनको कोई आ, कुछ मदद नहीं की, उनका कोई आ, उसकी चिंता नहीं की, ऐसा किया वैसा किया वगैरह वगैरह। अनीता जी हमेशा कहती है कि रेंकोजी टेंपल में, जापान में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो अस्थियों का कलश है, उसका डीएनए टेस्ट तो कर लीजिए, वो नेताजी के हैं कि नहीं। भारत सरकार को वो कहती रही है। प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी तब वो वहाँ पर दर्शन के लिए गई थी, मगर आज तक भारत सरकार, वर्तमान भारत सरकार ने भी वो अस्थि कलश जो है उसको न तो भारत में लाने का कोई यत्न किया है, न वो अस्थि कलश में जो अस्थि फूल जो है उसका डीएनए टेस्ट करने की भी कोई कोशिश नहीं की। नेताजी के प्रति हम इतना आदर व्यक्त करते हैं तो जापान उनका अस्थि कलश संभाले हुए हैं और हम हैं कि चिंता ही नहीं करते। और नेताजी यहाँ दिखे थे, वहाँ दिखे थे, ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, वो बताए जाते हैं। अब आपको नेशनल आर्काइव्स में दस्तावेज पढ़ना है, फाइलें देख सकते हैं, फाइलें पब्लिक डोमेन में है। और उस समय की, मैंने कहा ना कि ये चिट्ठियां तो सरदार पटेल और पंडित नेहरु के बीच में सरदार के निधन के पहले की है, जो उन्होंने प्रबंध कर रखा था उनको नियमित रूप से गुजारा भत्ता पहुंचे उसके लिए, और उनको भारतीय नागरिकता ऑफर करने का भी वो किया था, हमारे राजदूतों के मार्फत ये सब किया था। वो तो दस्तावेजों में है, मगर मैंने जो फाइलें देखी हैं नेशनल आर्काइव्स की, उसमें 1954 में भी पंडित नेहरु ने कितनी चिंता की है। मुझे कोई पंडित नेहरु का बचाव करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैंने जो फाइलें पढ़ी हैं, जो सत्य देखा है, जो दस्तावेज देखे हैं, उसके बारे में मैं तो कहूंगा, क्योंकि जो सत्य है उसको उजागर करना चाहिए। तो आज के एपिसोड में इतनी बात। कल मिलते हैं बराबर रात को 9 बजे YouTube channel doctor Hari Desai पर। आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया तो आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमें सुझाव भी दें, आपके प्रतिभाव भी भेजें और आपके प्रश्न हों तो वो भी भेजें। हम उसके उत्तर देने की, दस्तावेजों के साथ उत्तर देने की यथाशक्ति कोशिश करेंगे। नमस्कार।